करते हैं लैंगिक भेद और संवेदनशीलता के बारे में। लैंगिक भेद आखिर होता क्या है? लैंगिक का मतलब इंग्लिश में होता है जेंडर। जेंडर आपको पता है ना, एक होता है आ, मेल, एक होता है फीमेल, एक होता है neutral gender. Male gender, female gender और न्यूट्रल जेंडर। तो आपको पता है ये जेंडर जो होते हैं आ, इसमें इसका हिंदी में मतलब होता है पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसक लिंग। हालांकि एक लिंग और भी आ गया है जिनको हम लोग सुप्रीम कोर्ट ने उसको तीसरी श्रेणी में रखा है। जो लोग ना तो पुरुष होते हैं ना तो स्त्री होते हैं, उनको भी अब तीसरे लिंग में रखा जाने लगा है। तो जेंडर का मतलब यही होता था। लेकिन जो अंग्रेजी में जो जेंडर है और जो हिंदी में लिंग है, इसमें कोई बहुत ज़्यादा शब्दों में फेर में लोग उलझ जाते हैं। लिंग का मतलब ये होता है जब लिंग भेद होने लगता है, जब जैसे हम लोग आप लिंग भेद की बात करें तो जेंडर के नाम पर जैसे कोई मेल है, पुरुष है या फीमेल है, स्त्री है, तो कोई प्राकृतिक रूप से कोई कमज़ोर या बहुत मजबूत नहीं है। हम जब ये समझ लेते हैं कि जो पुरुष है वो मेल होने के कारण पावरफुल है महिला से ज़्यादा, महिलाएं कमज़ोर होती हैं, अगर हम ऐसी विचारधारा मन में लगा लेते हैं क्योंकि हमारा जेंडर मेल है इसलिए हम क्या हैं, शक्तिशाली हैं, और क्योंकि महिला क्या है, फीमेल है, इसलिए वो कमज़ोर है हमसे। और इस आधार पर जब हम भेदभाव को शुरू कर देते हैं, भेदभाव शुरू करना कर देते हैं कि महिलाओं को उनके अधिकारों से वंचित करते हैं, उनके ऊपर हिंसा करने लगते हैं और उनको जेंडर जस्टिस नहीं मिल पाता है ना, लैंगिक समानता नहीं मिल पाती है, उनको समाज में उचित स्थान नहीं मिल पाता है, तो इसको लैंगिक भेद कहते हैं ना, जेंडर इनजस्टिस। जेंडर के नाम पर जब इतना ज़्यादा होता है कि हम पुरुष हैं तो हमारी ही जीत है और कोई स्त्री है तो वो क्या है, कमज़ोर है, वो लाचार है। ऐसी स्थितियां जब हमारे मानसिक मन में समा जाती हैं तो इसको लैंगिक भेद कहते हैं। और इसीलिए एक बहुत ही बड़ा चैप्टर पढ़ाया जाता है समाजशास्त्र वगैरह में या राजनीति शास्त्र का विषय है ये कि, कि लैंगिक संवेदनशीलता, लैंगिक संवेदनशीलता, लिंग के प्रति आपको संवेदनशील होना चाहिए ना, जहाँ पर लैंगिक भेदभाव हो उसके लिए आपको आ, सामने आकर उसका सामना करना चाहिए ऐसी परिस्थितियों का। आ, जो है अब ऐसे समाज से ऐसी विकृतियों को, ऐसी बुराइयों को किस प्रकार से हटाया जा सकता है, तो पहले कुछ इम्पॉर्टेंट बात यही है कि अवेयरनेस होनी चाहिए, लोगों में जागरूकता होनी चाहिए कि लैंगिक विभेद हमें नहीं करना चाहिए, लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं होना चाहिए, शिक्षा का स्तर ऊंचा होना चाहिए, समाज सशक्त बने, शिक्षा का स्तर ऊंचा हो, ताकि जो महिलाएं हैं उनको भी आगे आने का मौका मिल सके, उनको ये इस बात की।
फीलिंग कभी ना हो कि वो कमज़ोर हैं पुरुषों की तुलना में। स्वस्थ एवं पोषण की स्थिति, आ, महिलाओं को इसलिए उनको पोषण ना हो, अगर आपके घर में दो बच्चे पैदा होते हैं, एक लड़का एक लड़की, तो आप लड़के को दूध पिलाते हैं और लड़की को पानी पिलाते हैं, तो ये भी एक लैंगिक भेद है। आप ऐसा नहीं कर सकते। कोई लड़की है तो आपको लड़की को भी उतना ही लाड प्यार से पालना है जितना कि एक लड़के को पाला जाता है। सामाजिक परंपरा एवं कुरीतियाँ, सामाजिक परंपरा जो रूढ़िवाद में कुछ लोग फंसे हुए हैं, वो लड़कियों को क्या समझते हैं कि लड़कियों का बस इतना काम होता है, उनको जन्म दो और उनका शादी करके ब्याह दो, यही अपना सम-, कर्तव्य समझते हैं। तो सामाजिक जो स्ट्रक्चर है उसमें भी थोड़ा चेंज लाने की ज़रूरत है, सोच में भी चेंज लाने की ज़रूरत है। उसके बाद में लो, और चूँकि हम लोग लोकतांत्रिक व्यवस्था में रहते हैं, लोकतंत्र अपना देश का बहुत ही सशक्त है, ये सभी महिलाओं और पुरुषों को समान अधिकार देता है। तब आप यहाँ पर ये बात नहीं कह सकते कि जो है, अ, हम, अ, महिलाओं को दबा कर रखेंगे, क्योंकि भारत का संविधान तो सबको, भारत का कानून तो सबके लिए समान है। भारत में, अ, राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं, आपको पता है, जिसमें कहा गया है कि सभी महिलाओं और पुरुषों को समान कार्य के लिए समान वेतन मिला, मिलेगा। अगर आप पुलिस के, पुलिस के अधिकारी हैं और कोई महिला भी है तो आप दोनों को समान वेतन मिलेगा। किसी के साथ वर्क प्लेस पर कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, भेदभाव नहीं होगा जहाँ पर लोग काम कर रहे हैं। तो ये लैंगिक भेद जो है नहीं होनी चाहिए। संवेद-, संवेदनशील होना पड़ेगा लोगों को, उसको समझना पड़ेगा, सेंसिटिविटी होनी चाहिए लोगों के अंदर, संवेदनशीलता होनी चाहिए, ताकि वो एक दूसरे के दुख दर्द को समझ सकें और बांट सकें।